Good evening everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इस टेस्ट में हम जनरल साइंस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाला टेस्ट भी जनरल साइंस का था, मतलब बायोलॉजी का। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। शरीर के तापमान को विनियमित करने के लिए तरल के रूप में त्वचा द्वारा पसीने को उत्पन्न किया जाता है और पसीने में खनिज, अम्ल और यूरिया भी मौजूद होते हैं क्या? बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो उपरोक्त दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। पसीने में मुख्य रूप से sodium, potassium, calcium, magnesium, zinc, iron आदि तत्व पाए जाते हैं और इसमें खनिज, कौमा अम्ल और यूरिया भी मौजूद रहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयोग होता है? साबुन बनाने में प्रयोग होता है वनस्पति तेल। तो साबुनीकरण की क्रिया में वनस्पति तेल या वसा एवं कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटास के जलीय विलयन को गर्म करके रासायनिक प्रतिक्रिया के द्वारा साबुन का निर्माण होता है तथा ग्लिसरॉल मुक्त होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित तत्वों में से जो उर्वरक के रूप में नहीं पाया जाता वह है। निम्नलिखित में से कौन है जो उर्वरक के रूप में नहीं पाया जाता? Nitrogen, hydrogen, chlorine, phosphorus. देखिए हाइड्रोजन जो है वो उर्वरक के रूप में नहीं पाया जाता है, जबकि फास्फोरस उर्वरक है, क्लोरीन उर्वरक है, नाइट्रोजन उर्वरक है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? यूरिया में नाइट्रोजन पाया जाता है एमाइड के रूप में। तो देखिए यूरिया में लगभग छियालीस दशमलव सात प्रतिशत नाइट्रोजन एमाइड के रूप में उपस्थित होता है और कार्बनिक रसायन के क्षेत्र में इसे कार्बामाइड भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। एक किलोग्राम नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए लगभग कितने यूरिया की मात्रा की आवश्यकता होती है? बताइए। दो किलो, दो पॉइंट दो किलो, दो पॉइंट पाँच किलो या दो पॉइंट सात किलो, टू पॉइंट टू किलोग्राम। तो एक किलोग्राम यूरिया में लगभग छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन उपस्थित होता है और एक किलोग्राम नाइट्रोजन की आपूर्ति के लिए लगभग दो दशमलव दो किलोग्राम यूरिया की आवश्यकता होती है। यूरिया इंपॉर्टेंट है, स्टेट PCS में एक आधा प्रश्न बनता है यूरिया से। नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसका उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में किया जाता है? यूरिया उर्वरक के उत्पादन में इनमें से उपयोग किया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड का। तो देखिए यूरिया एक कार्बनिक यौगिक है। यह रंगहीन, गंधहीन ठोस पदार्थ है जो जल में अति विलय है। बड़े पैमाने पर यूरिया का उत्पादन द्रव अमोनिया यानी लिक्विड अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिक्रिया से होता है।
नंबर सेवन पर आ जाइए, जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं कौन सा रूप है वो? नाइट्राइड है, अमोनिया है, नाइट्रेट है या नाइट्रिक ऑक्साइड है? नाइट्रेट है। तो देखिए पौधे जो हैं वस्तुतः नाइट्रोजन, नाइट्रेट जो है नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन के संयोग से बने हुए यौगिक होते हैं, ठीक है। और वनस्पति वृद्धि के लिए पौधों को नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। इसकी पूर्ति जो है वायु अथवा जल में घुलनशील नाइट्रेट से होती है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, ह्यूमस उदाहरण है, किसका उदाहरण है? मृदा संरचना का या जैविक कोलाइड का? देखिए जैविक कोलाइड का है, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर, मृदा के जैविक कोलाइड का। तो ह्यूमस जैविक मृदा कोलाइड का एक उदाहरण है। ह्यूमस भूरे काले रंग का पदार्थ है जो जैव पदार्थों के अंशतः सड़ने गलने से बनता है। ह्यूमस मिट्टी का जैव अंश है और ह्यूमस युक्त जो मिट्टी होती है वो उपमिट्टी के तुलना में गहरे रंग की होती है। ह्यूमस सामान्यतः मिट्टी के संस्तर में पाया जाता है, ठीक है, और मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने में जो है ह्यूमस की भूमिका अति महत्वपूर्ण किंतु जटिल होती है। विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में विद्यमान ह्यूमस की मात्रा जो है, ठीक है, उसमें जो है विभिन्नता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? रासायनिक उर्वरक यूरिया तो है रासायनिक उर्वरक, सुपर फॉस्फेट भी रासायनिक उर्वरक है, पोटेशियम नाइट्रेट भी रासायनिक उर्वरक है, सोडियम सल्फेट नहीं है। तो देखिए urea, super phosphate, potassium nitrate रासायनिक उर्वरक हैं, जबकि सोडियम सल्फेट रासायनिक रूप उर्वरक के रूप में नहीं प्रयुक्त होता है। दसवां प्रश्न है, अग्निशामक में कौन सी गैस काम आती है? अग्निशामक मतलब अग्नि को शांत करने में। देखिए जलने के लिए ऑक्सीजन आवश्यक है और बुझने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड। तो अग्निशामक में सी ओ टू गैस उपयोग में लाई जाती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जो फायर अलार्म होते हैं उनमें निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? फायर अलार्म में उपयोग किया जाता है फोटो सेल का। तो फायर अलार्म में फोटो सेल का उपयोग किया जाता है। इसे फोटो इलेक्ट्रिक सेल या फोटोवोल्टिक सेल भी कहते हैं, ठीक है। और फोटो सेल जो है प्रकाश वैद्युत प्रभाव का एक तकनीकी अनुप्रयोग है। यह प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस यौगिक का उपयोग अग्निरोधक बनाने में किया जाता है? किसका किया जाता है अग्निरोधक बनाने में? देखिए, अगर मेरे को अग्निरोधक कोई जैकेट बनानी है, ठीक है, तो मैं एल्युमिनियम सल्फेट का जो है उपयोग करूँगा उसमें। तो अग्निरोधक कपड़ा बनाने में एल्युमिनियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा, या उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। मच्छर कॉइल में प्रयोग होने वाला पायरेथ्रिन प्राप्त होता है किससे? कीट से, जीवाणु से, कवक से या एक बीजीय पौधे से? मच्छर कॉइल में प्रयोग होने वाला पायरेथ्रिन एक बीजीय पौधे से प्राप्त होता है, किसी कवक, जीवाणु या कीट से नहीं। तो पायरेथिन प्राकृतिक कार्बनिक पदार्थ है जिसमें कीटनाशक क्षमता होती है और ये एक बीजीय पौधे से प्राप्त होते हैं। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? चूहे मारने का जहर है पोटेशियम साइनाइड, या इसको बोलते हैं जिंक फॉस्फाइड। बड़ा पूछा जाता है जिंक फास्फाइड, जिंक फॉस्फाइड के नाम से। तो चूहे को मारने के विष का निर्माण जो है पोटेशियम साइनाइड या जिंक फॉस्फाइड नामक रसायन से किया जाता है और यह अत्यंत ही जहरीला रसायन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। पंद्रहवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक शाकनाशक रसायन का उदाहरण है? शाकनाशक यानी हर्बिसाइड, इनमें से कौन सा हर्बिसाइड है? इनमें इन तीनों में से पक्का एक हर्बिसाइड है, इसमें डी तो होगा नहीं। बताइए, ब्लीचिंग पाउडर है, पोटेशियम परमैंगनेट है या सोडियम क्लोरेट है? सोडियम क्लोरेट है। तो शाकनाशी ऐसे रसायन होते हैं जिनका प्रयोग कृषि क्षेत्र में अवांछित खरपतवारों को नष्ट करने के लिए किया जाता है। ठीक है, सोडियम क्लोरेट जो है वो शाकनाशी है यानी हर्बिसाइड है। हर्बिसाइड कौन होते हैं? जो हर्ब मतलब शाक को खाते हैं, ठीक है, तो यानी वो शाक को नष्ट कर रहे हैं। तो जो शाक को नष्ट कर रहे हैं हम उनको नष्ट करेंगे किससे? सोडियम क्लोरेट से। तो ये पंद्रह प्रश्न थे जनरल साइंस के, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। अठारह से बीस से तेईस तक प्रश्न जो है पूछे जाते हैं UPPCS की प्रारंभिक परीक्षा में।